दोस्तों EPS 95 pension धारकों के pension में वृद्धि करवाने के लिए राष्ट्रीय संघर्ष समिति की टीम हर हालत में पूरी तरीके से तैयार है। अब ये कुछ तस्वीरें हैं, मैं आपके समक्ष लेके आ रहा हूँ। नांदेड़ की ये तस्वीरें हैं। नांदेड़ में EPS 95 pension धारकों के जो शुभचिंतक कमांडर अशोक रावत जी और साथ ही साथ में रजावत सर थे और ये बहुत सारे EPS 95 pension धारक वहाँ पे एकत्रित हुए थे। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि EPS 95 pension धारकों की pension वृद्धि से संबंधित जो दिल्ली जाने की बात है, दिल्ली में दो दिवसीय आंदोलन पे पूरा फोकस है। नांदेड़ के जितने भी EPS 95 pension धारक हैं, सभी को संबोधित करते हुए राष्ट्रीय संघर्ष समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत जी ने संबोधित किया। EPS 95 pension धारकों से खचाखच पूरा हॉल भरा हुआ था। आप यहाँ देख सकते हैं, कुछ बालकनी में भी EPS 95 pension धारक बैठे हुए थे, कुछ नीचे थे और कुछ ऊपर भी। महिला फ्रंट की तरफ से अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी महिलाएं भी एकत्रित हुई थी EPS 95 pension धारकों का फुल सहयोग, पूरा साथ देने के लिए। तो अब तो ये क्लियर हो जाता है कि EPS 95 pension धारकों की इतनी भारी संख्या यहाँ पे एकत्रित हो रही जो EPS 95 pension धारकों के pension वृद्धि के लिए है। और ये नांदेड़ महाराष्ट्र से ये अपडेट सामने निकल के आ रही है, देख सकते हैं आप। ऊपर भी बहुत सारे पेंशनर्स हैं, नीचे भी पेंशनर्स हैं, सब जगह सिर्फ और सिर्फ आपको पेंशनर्स ही दिखाई दे रहे होंगे। देख सकते हैं ऊपर नीचे सभी जगह। मजे की बात यह है कि EPS 95 pension धारकों की जो दो दिवसीय pension वृद्धि से संबंधित आंदोलन होने वाले हैं दिल्ली में, उसी को लेकर यहाँ पे चर्चाएं हुई हैं। किस प्रकार से वहाँ जाके EPS 95 pension धारकों की प्रभावी ढंग से जो उनकी समस्याएं हैं सरकार तक रखी जाए, ताकि EPS 95 pension धारकों की pension वृद्धि इसी साल तक में हो जाए। लेकिन ये कहा जाता है कि EPS 95 pension धारकों को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी लाभ के दायरे में लेके आए, मेडिकल सुविधा के दायरे में लेके आए और EPS 95 pension धारकों की pension वृद्धि जल्द से जल्द करवाएं। इसी के संदर्भ में यह बैठकें हो रही हैं ताकि EPS 95 pension धारक जो EPS 95 pension धारकों से इतने लंबे समय से वंचित हैं वो जल्द से जल्द जो तो उस कैटेगरी में आ जाएं ताकि उनको pension की राशि मिलने लगे और उनके जीवन में आ रही आर्थिक परेशानियां, दिक्कत सब दूर हो जाए। EPS 95 pension धारकों के शुभचिंतक यहाँ पे देख सकते हैं कमांडर अशोक रावत जी आ, सबसे मिल रहे हैं, गले तक लग रहे हैं और EPS 95 pension धारकों के लिए सबसे रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि सब उपस्थित हों। और जो इन्होंने एक EPS 95 pension धारकों के pension वृद्धि करवाने के लिए एक आह्वान किया है कि दिल्ली में सात और आठ तारीख को ये जाएंगे, दिसंबर सात दिसंबर और आठ दिसंबर को, इसे वो सफल बनाएं। और ये तभी सफल हो सकता है जब आप सबका सहयोग हो। सहयोग दो प्रकार से भी आप लोग कर सकते हैं। देखिए, एक तो आप लोगों को वहाँ जाना पड़ेगा दिल्ली, दूसरे नंबर पे इनकी आवाज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा के, दो तरीके से आप EPS 95 pension धारक हैं तो दो तरीके से आप इनका सहयोग कर सकते हैं कमांडर अशोक रावत जी का, ताकि ये जो संकल्प इन्होंने लिया है कि EPS 95 pension धारकों के pension में वृद्धि करवाएंगे, वो संकल्प इनका पूरा हो। तो मुख्यतः ये कुछ तस्वीरें थी, सभी तस्वीरों को आप देख लीजिए। सभी में कमांडर अशोक रावत जी सबसे गले लगते हुए, मिलते हुए और EPS 95 pension धारकों की समस्याओं को बा-, बा-, बारीकी से एकदम बताते हुए और कब तक उनको pension की राशि मिल जाएगी इसके ऊपर भी विशेष रूप से चर्चा की है। यहाँ पे कमांडर अशोक रावत जी साथ ही साथ में रजावत सर भी वहाँ पे उपस्थित थे, मौजूद थे। कमांडर अशोक रावत जी के ही नेतृत्व में यह बैठक हुई थी और बैठक जो नांदेड़ की बैठक थी वो संपन्न हो चुकी थी। अगर बात करें महिला फ्रंट की तरफ से तो महिला फ्रंट की तरफ से भी EPS 95 pension धारक जितनी भी महिलाएं थी सभी का भु-, भरपूर सहयोग कमांडर अशोक रावत जी को मिलता हुआ दिखाई दिया है EPS 95 pension धारकों के लिए। सबसे पहले ही नांदेड़ में जैसे ही कार्यक्रम शुरू होता था, दीप प्रज्वलित कर जो तो एक श्रद्धा भाव से यह कार्यक्रम को शुरू किया गया और आप देख सकते हैं सभी को फूल और मालाओं के साथ में सबका स्वागत किया गया। तत्पश्चात जो तो यहाँ पे देख सकते हैं महिला फ्रंट के साथ में कमांडर अशोक रावत जी, अ, ने यहाँ पे तस्वीर भी खिंचाई है सबके समक्ष। यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे EPS 95 pension धारक यहाँ पे एकत्र हुए हैं। तो कुछ इस प्रकार की जो अपडेट है, कुछ इस प्रकार की अपडेट है। बहुत सारे लोग वहाँ पे एकत्रित हुए थे, काफ़ी ज़्यादा बुजुर्ग आए थे, काफ़ी दूर दूर से लोग आए थे और काफ़ी ज़्यादा भारी संख्या में थे। आप ये इस हाल को पूरा देख सकते हैं, पूरे हाल को, पूरे हाल में फुल हैं चारों तरफ और सिर्फ और सिर्फ EPS 95 pension धारक ही दिखाई दे रहे हैं। तो आप देख सकते हैं। बाकी मैं कमांडर अशोक रावत जी की ये जो वीडियो आप चलती हुई दिख रही है, इस वीडियो को भी अलग से डाल दूंगा जहाँ पे वो आह्वान करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस वीडियो को भी आप लोग देख लीजिएगा, कमांडर अशोक रावत जी के ये वीडियो थे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि पूरी वीडियो आप लोगों को समझ में आई होगी, अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं वीडियो के लास्ट में, अपना कमेंट जरूर डाल दीजिएगा। अगले वीडियो में मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।